Hello friends, welcome to the Impetus Academy. I hope आप सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पे सेफ होंगे। देखिए आज के इस लेसन में हम लोग सोल्व करेंगे MB publication के बुक से set number 20। MB publication I hope आप सभी जानते होंगे, ये इम्पोर्टेंट बुक है एसएससी का इंग्लिश के प्रिपरेशन के लिए। इसमें सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एक जगह कंपाइल करके आपको दिया गया है, ठीक है। तो हम लोग जो है अभी इस बुक से 2016 से 2020 तक के क्वेश्चंस को सोल्व कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आगे जो है एसएससी के द्वारा बहुत सारे एग्जाम्स कंडक्ट किए जाने हैं। सीजीएल मेंस होना है, सीएचएसएल पीटी होना है, सीपीओ पीटी होना है, स्टेनोग्राफर पीटी होना है, ठीक है। फिर एसएससी कांस्टेबल का फॉर्म फिलअप हो रहा है तो इसका एग्जाम पीटी होगा। तो इन सारे एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए हम लोग यहाँ पर लगभग पाँच साल के क्वेश्चंस को अच्छे से यहाँ पर सोल्व कर रहे हैं, चाहे वो क्वेश्चंस पीटी के हों या फिर मेंस के हों, ठीक है। हम लोग पीटी और मेंस दोनों के क्वेश्चंस हम लोग सोल्व कर रहे हैं डिटेल में। और जो हमारा टेलीग्राम चैनल है the impetus academy, वहाँ पर आपको 2011 से 2015 तक क्वेश्चंस सोल्व कराए जा रहे हैं सेल्फ इवैल्यूएशन टेस्ट करके, ठीक है। इसका प्लेलिस्ट आपको ये बना हुआ है, आप जाकर सारे लेसन्स को देख सकते हैं। सेल्फ एवेल्यूशन टेस्ट में क्वेश्चंस जो हैं वो 2011 से 2015 और इधर हम लोग सॉल्यूशन कर रहे हैं 2016 से 20, यानी कि लगभग 10 साल के क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर सोल्व कर रहे हैं। 2016 से टोटल जो है 46 सेट्स हैं, जिसमें से 42 सेट्स कंप्लीट हो गए हैं, चार सेट्स बचे हुए हैं, जिसमें से सेट नंबर टू है, set number ten, set number forty five and set number forty six। ये तीन सेट्स मेंस के हैं और ये एक सेट स्टेनोग्राफर का है, ठीक है। तो ये चार सेट्स बचे हुए हैं, बाकी हम लोग 2019 से भी बना रहे हैं। यहाँ पर देखिए सोल पेपर 2018 लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये जो सेशन है 2018 का है, लेकिन एग्जाम कंडक्ट हुआ है 2019 में, ठीक है। 4 जून 2019 से 2018 सेशन का एग्ज़ाम शुरू हुआ था, ठीक है। तो इसमें आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं सेट नंबर ट्वेंटी से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपको पारा जंबल्ड जो है क्वेश्चन सेंटेंसेस ये आपको अरेंज करने हैं सही ऑर्डर में, ठीक है। तो देखिए जब भी हम लोग P Q R S A B C D jumble sentences को बनाते हैं तो हम सबसे पहले उन चारों ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं, चारों सेंटेंसेस को पढ़ लेते हैं, ठीक है। उसके बाद पढ़ते हैं कि इसमें फाइंड आउट करते हैं कि इसमें जो है हमारा मेन थीम, मेन सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप इन चारों सेंटेंसेस को पढ़ेंगे तो आपको जो आपका मेन सब्जेक्ट, मेन थीम लगेगा कि यहाँ पर कुछ पौधे हैं, कुछ पेड़ हैं, कुछ चीज़ें हैं जो हमारे वन से हमें प्राप्त होती हैं, यानी कि वो प्रोडक्ट हमें मिलते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे पल्प और पेपर, पेपर के बारे में बात होगा, ठीक है। पल्प और पेपर, पल्प मतलब होता है गूदा, पेपर मतलब होता है कागज़। इन दोनों सब्जेक्ट्स जो हैं हमारा थीम होगा, इसी के बेस पर सारे सेंटेंसेस को अरेंज हमें करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लेंगे डी को, यानी कि डी वाले सेंटेंस को। उसके बाद Pulp and paper are the two most important forest products, ठीक है। A large part of Canada is covered with coniferous trees. देखिए कॉनिफेरस मतलब क्या होता है, शंकुधारी, जिससे हमें कागज़ मिलती हैं, ठीक है, कॉनिफेरस यानी कि शंकुधारी, ठीक है। इसके बाद जो आपका अगला सेंटेंस आएगा वो आएगा आपका Canada accounts for nearly one third of the world's production of the newsprint. देखिए यहाँ पे पेपर का बात हो रहा है और ये फिर न्यूज़ प्रिंट, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये सीखे कि ये दोनों जो चीज़ें हैं वो कहाँ से आई, तो कॉनिफेरस ट्रीज से आती हैं, ठीक है। और ये जो है कनाडा, उसके बाद जो है वो वन थर्ड जो है वर्ल्ड का पेपर का प्रिंट करता है, प्रोडक्शन करता है। उसके बाद आपका लास्ट ऑप्शन बी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है राइट आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। तो पी क्यू आर एस के क्वेश्चंस को आप लोग खुद से प्रैक्टिस करें जितना ज़्यादा हो सके। मेंस में आपको twenty P Q R S questions मिलते हैं, ठीक है। तो जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करके जाएंगे आपको वहाँ पर प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, ठीक है। तो अच्छे से तैयारी करते रहिए, हर एक क्वेश्चन को सोल्व करिए। अगर कोई दिक्कत हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल के डिस्कशन ग्रुप में आप उस क्वेश्चन का पिक या स्क्रीनशॉट भेजिए, आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा, चाहे वो किसी भी सेक्शन का हो, मैथ हो, रीजनिंग हो, जीएस हो या फिर इंग्लिश हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में आते हैं। यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेक्शन को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। अगर आपको लगता है तो अपने ऑप्शंस में से इम्प्रूव करें। अगर आपको लगता है कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा नो इम्प्रूवमेंट का, आप उसके साथ जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक भी क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हर एक क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। हर एक क्वेश्चन कैरी करता है मार्क, और वो मार्क हमें मेरिट बनाने में यूजफुल हो सकता है, इसलिए हम लोग एक भी क्वेश्चन को छोड़ेंगे नहीं, अच्छे से सीखेंगे। The head has been so busy to go through this files and resolve the matter. Go through मतलब होता है उन्हें अच्छे से समझना, परखना, ठीक है। रिजोल्व मतलब कि उसे सही करना। देखिए तो द जो मुखिया हैं वो इतने बिजी हैं कि इन फाइल्स को न पढ़ें और न इस मैटर पर कोई जो है रिजोल्यूशन लाएं, न कि इसे रिजोल्व किए, ठीक है। नहीं रिजोल्व कर पाए न, ठीक है, नहीं इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें और न ही इसे रिजोल्व कर पाएँ। ये है इस सेंटेंस का अर्थ। अब देखिए यहाँ पर हम एक चीज़ देख रहे हैं, एक वर्ड बिजी, ठीक है। बिजी मतलब क्या हो गया, व्यस्त। और ये कैसा वर्ड है, ये है वर्ड एडजेक्टिव, ठीक है, ये वर्ड है एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव जब हम लोग देखते हैं, ठीक है, तो एडजेक्टिव के पहले हम हमेशा टू का यूज़ करते हैं। देखिए एडजेक्टिव आखिर कहते किसे हैं, तो एडजेक्टिव उसे कहते हैं जो किसी नाउन या फिर उसके शब्द की विशेषता बताता है। जैसे कि वह व्यक्ति अभी कैसा है, तो बिजी है, ठीक है, क्यों बिजी है, तो काम कर रहा है, तो वो उसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है। बिजी पर्सन, जैसे हम लोग बोलते हैं he is a busy person, क्या है, तो वो व्यस्त व्यक्ति है, यानी कि वो विशेषता बता रहा है उस नाउन की। तो यहाँ पर जो है हमारा बिजी एडजेक्टिव है, तो एडजेक्टिव के पहले जो है हम लोग यहाँ पर हमेशा टू का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है हमारा यहाँ पे देखिए राइट आंसर हो जाएगा, too busy to go through this files and resolve the matter, ठीक है। तो जो हमारे मुखिया हैं वो इतने बिजी हैं कि इन फाइल्स को न देखें और न ही इसे सोल्व किए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पे आपको बताना है एक्टिव वॉइस।
The wall of this park is being painted by children. देखिए यहाँ पे बीइंग का यूज़ हुआ है, तो बीइंग हम लोग पैसिव वॉइस में कब यूज़ करते हैं, जब हमारा सेंटेंस जो होता है वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में होता है। ये हम लोग पढ़ चुके हैं, subject plus is am are plus being plus verb का third form plus by plus object, यही बनता है हमारा पैसिव वॉइस में जब हम अपने प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में बनाते हैं। तो चूंकि अब हम जान गए कि ये हमारा सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का है, तो अब हम देखेंगे अपने ऑप्शंस में से कि कौन सा जो हमारा सब्जेक्ट है, सेंटेंस है, वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में है। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा देखा आपका option A, the wall of this park is being painted by children, यानी कि आपका सब्जेक्ट हो गया चिल्ड्रन, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। यहाँ पे have been का यूज हुआ ये भी एलिमिनेट हो जाएगा, पेंटेड ये भी टू फॉर्म है, ये भी एलिमिनेट, राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए है। तो आप अपने ऑप्शंस को भी एलिमिनेट करना सीखें। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे आपको बताना है सिनोनिम, यानी कि पर्यायवाची शब्द, मिलता जुलता शब्द। इंटाइस, इंटाइस मतलब होता है फुसलाना। क्या होता है? फुसलाना, लुभाना। अब यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए आपका है इंस्यू यानी कि पीछा करना, इंटेल मतलब क्या होता है आवश्यक, इनलार्ज मतलब क्या होता है क्रुद्ध करना, किसी को गुस्सा दिलाना, और इंट्रैप यानी कि फुसलाना। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। हर एक वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एक भी वर्ड मिस मत करिएगा, अच्छे से याद कर लीजिएगा। ड्यूबियस मतलब क्या होता है? ड्यूबियस मतलब होता है संदिग्ध, ठीक है, संदिग्ध। अब यहाँ पर चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए आपका है सर्टेन यानी कि निश्चित, फिसी यानी कि संदिग्ध, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो गया। सिनोनिम यानी कि पर्यायवाची शब्द, लॉयल यानी कि निष्ठावान, स्टेडी यानी कि नियमित, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे आपको बताना है एंटोनिम यानी कि विपरीत शब्द, फिनाइट, इसका मतलब होता है सीमित। क्या होता है? सीमित। अब हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए आपका है फिनिश्ड यानी कि समाप्त, लिमिटेड यानी कि सीमित, ये देखिए सिनोनिम हो गया, जबकि हमें बताना क्या है एंटोनिम, ठीक है। ऑप्शन सी आपका है बाउंड यानी कि सीमा, और एंडलेस यानी कि अनंत, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी है। एक जो है आपका चीज़ सीमित है और एक चीज़ जो है अनंत है, ठीक है, तो ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हो गए। राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी है। क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे आपको बताना है आइटम का अर्थ। काउच पोटैटो, इसका मतलब क्या होता है? कि ऐसा व्यक्ति जो कुछ भी ना करे, सिर्फ और सिर्फ बैठकर टेलीविज़न को देखे, टीवी को देखे, ठीक है, ये इसका अर्थ होता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका option B, a person who watches too much television, यानी कि कोई काम ना करके वो सिर्फ टेलीविज़न को देखता है। बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। स्लीप्स ऑल डे यानी कि हर वक्त सोता है, स्लीप मतलब सोना, रिमेन्स रिलैक्स्ड एंड काम, शांत रहता है, एकदम आराम से आराम फरमाते रहता है, और who is simple in nature यानी कि जो स्वभाव में सरल है। ऑप्शन से एलिमिनेट, राइट आंसर बी है। क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं, यहाँ पे आपको रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड जो है चूज करना है। तो यहाँ पर देखिए जो रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड है वो है आपका ऑप्शन बी रेनांस है। इसका जो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है वो क्या है, R E N A double S A N C E, ठीक है, इसका मतलब होता है पुनर्जागरण। क्या होता है? पुनर्जागरण। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी है। आप लोग इस वर्ड को याद कर लीजिएगा, R E N A I double S A N C E, ठीक है। तो ये आपका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है। बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। रेंजवियस मतलब होता है मिलन स्थल, जहाँ पर दो प्रेमी या और भी जो लोग होते हैं वो आकर मिलते हैं, उससे बोला जाता है मिलन स्थल, ठीक है। रिम्यूनरेशन यानी कि पारिश्रमिक, यानी कि आपका वेतन जो कह सकते हैं। रिमोन्स्ट्रेट यानी कि विरोध करना, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन बी है। Question number nine, fill in the blank है। इन मेनी कंट्रीज, बहुत सारे देशों में the fill in the blank in pay for men and women, यानी कि पुरुष और महिलाओं का जो पेमेंट है इज़ क्वाइट कॉमन, ठीक है, is quite common. For example is Germany women are are paid 21% less as compare to man. Germany में क्या होता है कि एक पुरुष एम्प्लॉय को महिला एम्प्लॉय से 21% ज़्यादा मिलता है, ठीक है। ये इसका कहने का अर्थ है 21% लेस मिलता है एक महिला को पुरुष से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए आपका है अनलाइकनेस यानी कि असंभावना, इक्विवेलेंस मतलब होता है समतुल्य, ठीक है, बराबर, डिसएग्रीमेंट यानी कि असहमति, और डिस्पैरिटी यानी कि असमानता। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। In many countries the disparity in pay for women and is quite common, यानी कि जो पेमेंट है मेन और वुमेन में बहुत ही असमानता देखी जाती है, ठीक है। जैसे कि जर्मनी में वुमेन को पेड किया जाता है 21% कम कंपेयर टू मेन, यानी कि पुरुषों के मुकाबले जो है 21% कम मिलता है महिलाओं को, ठीक है। यहाँ पर पेड होगा ना कि पेयर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन में आते हैं। यहाँ पे आपको बताना है आइटम का अर्थ। Lead someone by the nose, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अपना वर्चस्व रखना। क्या होता है? अपना वर्चस्व रखना। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, डोमिनेट, यानी कि वर्चस्व रखना, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी है। बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। Option do the right thing, सही चीज़ करना। Force someone to take the blame, यानी कि दोष अपने ऊपर ले लेना, ब्लेम मतलब दोष। टू क्वारल विद समवन यानी किसी के साथ झगड़ा करना, क्वारल यानी कि झगड़ा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपको बताना है रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड आपको चूज करना है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए मीगर। मीगर मतलब क्या होता है? अल्प, ठीक है। अब इसका जो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है वो क्या है? M E A G R E, ठीक है, M E A G R E, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ई के बाद ए को आपको यूज करना है। बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। मीडो मतलब क्या होता है? घास का मैदान, जिसे चारागाह कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद जो आपका ऑप्शन सी है मैटर मतलब क्या होता है? मैटर मतलब होता है मामला, और मेजर मतलब क्या होता है? माप। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेक्शन को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। You won't tell the secret won't you, देखिए ये क्वेश्चन टैग का क्वेश्चन है, ठीक है। तो हमारा चूंकि हम जानते हैं कि क्वेश्चन टैग में अगर हमारा सेंटेंस नेगेटिव बनता है तो टैग हमेशा पॉजिटिव बनता है, अगर हमारा सेंटेंस पॉजिटिव है तो टैग हमेशा नेगेटिव बनता है, ठीक है, यही हम लोग जानते हैं। और जिस जिस फॉर्म में सेंटेंस है उसी फॉर्म में उसका नेगेटिव या उसी फॉर्म में उसका पॉजिटिव बनाते हैं, ठीक है। तो हम लोग देख रहे हैं कि you want है यानी कि विल नॉट का यूज़ हुआ है, यानी कि हमारा सेंटेंस फ्यूचर इंडेफिनिट में है। तो you will not tell the secret, future indefinite plus negative sentence. तो अगर हमारा सेंटेंस नेगेटिव है तो इसे हम बनाएंगे पॉजिटिव में।
ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी। वुड का यूज़ यहाँ पर नहीं करेंगे क्योंकि विल का पास्ट ही फॉर्म होता है वुड, जबकि यहाँ पे सिंपल टेंस जो सिंपल फ्यूचर टेंस है, इसलिए यहाँ पर विल का यूज़ होगा। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है, विल यू पॉजिटिव में दिया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन टू सेवनटीन आपका फिल इन द ब्लैंक है, एक पैसेज को पढ़ना है और इसे कंप्लीट करना है, ठीक है, जो ब्लैंक है। In nineteen fourteen a war began in Europe, उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में एक युद्ध शुरू हुआ, कहाँ? यूरोप में। ठीक है, यूरोप में जो है उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में एक युद्ध हुआ, which engulfed the entire world. ठीक है, इनगल्फ मतलब क्या होता है? इनगल्फ मतलब होता है कि समाहित कर लेना, ये पूरे दुनिया को उसमें समाहित कर लिया। ठीक है, द डैमेज यानी कि जो क्षति हुई, कॉज्ड बाय दिस वॉर, इस वॉर के कारण। कॉज्ड मतलब क्या होता है? कारण, वजह। तो इस वॉर के कारण, इस युद्ध के कारण जो क्षति हुई है, was war has no precedent in history, इस क्षति के कारण जो है कोई भी मिसाल नहीं बन पाई इतिहास में। प्रेसिडेंट मतलब क्या होता है? इतिहास, सॉरी मिसाल। ठीक है, प्रेसिडेंट मतलब क्या हो गया? मिसाल। तो यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर ऑप्शन बी है। फिर आगे पढ़ते हैं हम लोग। इन द अर्लियर वार्स यानी कि पहले के युद्ध में, ठीक है, अर्लियर यानी कि पूर्व के, जो पहले के युद्ध थे, द सिविलियन पॉपुलेशंस, जो सिविलियन पॉपुलेशंस थे यानी कि जो आम पॉपुलेशन, जो आम जनता थी, वेयर जनरली नॉट इन्वॉल्व, सामान्यतः जो है इनमें नहीं इन्वॉल्व होती थी। ठीक है, इन्वॉल्व मतलब कि उसमें आना, उस चीज़ में पड़ना। ठीक है, तो इन सब चीज़ों में जो है सिविलियन पॉपुलेशंस नहीं पड़ती थी। एंड द कैजुअलिटीज़ वेयर, और जो कैजुअलिटीज़ थी, ठीक है, जो कारण जो थी, were mostly confined to the warring armies, और जो ये सीमित किन तक थी, सिर्फ जो वार में आर्मीज जो काम करते थे उन तक ही सीमित थी, यानी कि कन्फाइंड थी, कन्फाइंड यानी कि सीमित। ठीक है, the war, the war which began in nineteen forty four, देखिए यहाँ पर विच और हु है, ये हम लोग सीख चुके हैं। विच का यूज हम लोग कब करते हैं, जब किसी भी निर्जीव चीज़ को दर्शाने के लिए यूज होता है, कंजक्शन के रूप में जोड़ने के लिए यूज होता है, तब हम लोग विच का यूज करते हैं। और हु का यूज कब करते हैं, जब किसी सजीव वस्तु को दिखाने के लिए हो, कंजक्शन के रूप में ऐड करने के लिए हो। ठीक है, तो हु का यूज सजीव के लिए, विच का यूज, दैट का यूज निर्जीव के लिए। ठीक है, ये हम लोग सीखे। तो द वॉर Which began in ninety four, nineteen fourteen, यानी कि जो युद्ध 1914 में शुरू हुआ था, वाज अ टोटल वार, एक ऐसा युद्ध था in which all the resources of the warring states were mobilised, जिसमें सारे स्रोत जो थे वारिंग स्टेट्स के, यानी कि जो युद्ध लड़ने वाले जो स्टेट्स हैं थे, ठीक है, वो संगठित हो गए थे, मोबिलाइज्ड यानी कि संगठित हो जाना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 17 का हो गया आपका विच, इसका हो गया आपका कन्फाइंड, इसका हो गया ई जनरली, इसका हो गया इन और इसका हो गया काउच्ड। देखिए तो इस सेंटेंस, इस पूरे पैसेज में क्या निकला कि 1914 में एक युद्ध हुआ शुरू यूरोप में, जो पूरे दुनिया को इसमें समाहित कर लिया, लेकिन इससे कोई खास मिसाल नहीं बन पाई, ठीक है। इस डैमेज के कारण जो है, ये डैमेज के कारण जो है कोई मिसाल नहीं बन पाई, क्योंकि पहले के वॉर में अर्लियर वॉर जो हैं सिविलियन पॉपुलेशन जो है इन्वॉल्व नहीं होते थे, और जो कैजुअलिटीज होती है वो सिर्फ आर्मीज, जो युद्ध लड़ने वाले आर्मीज होते थे उन तक ही कन्फाइंड रहती थी, सीमित रहती थी, ठीक है। The war which began in 19, यानी कि जो युद्ध 1914 में शुरू हुआ था, एक ऐसा युद्ध था जिसमें सारे स्रोत जो हैं एक जगह, जो जितने भी वॉरिंग स्टेट्स यानी कि युद्ध लड़ने वाले जो स्टेट्स थे वो संगठित हो गए थे, मोबिलाइज्ड यानी कि संगठित हो जाना, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स हैं। रिस्ट्रेन मतलब होता है नियंत्रित करना, ठीक है। बाउंड हम लोग पढ़ चुके हैं अभी, सीमित करना। बाकी यहाँ पर आपके लिए कोई भी इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर वर्ड नहीं है। जनरेट यानी कि पैदा करना, बिगिन यानी कि शुरू होना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 में आते हैं। यहाँ पे आपको बताना है ओ डब्ल्यू एस यानी कि one word substitution, persons living at the same time, यानी कि कुछ व्यक्ति जो है एक ही समय में रहते हैं, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है समकालीन, यानी कि एक समय में रहना, समान का समय में रहना, ठीक है, समकालीन। बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। कॉस्मोपॉलिटन्स मतलब कि क्या होता है? विश्ववादी, ठीक है। कॉम्पैट्रियट्स मतलब क्या होता है? हम वतन, ठीक है। कुलीग्स यानी कि सहकर्मी। Question number 19, fill in the blank है। Catholics and Protestants have a long history. Catholics मतलब होता है उदार और प्रोटेस्ट मतलब जो विरोध, विरोध प्रदर्शन करने वाले होते हैं, ठीक है। उदार और उग्र। हैव अ लॉन्ग हिस्ट्री, एक लंबा इतिहास है ऑफ कन्फ्लिक्ट, यानी कि उन कन्फ्लिक्ट मतलब क्या होता है? कन्फ्लिक्ट मतलब होता है संघर्ष, लड़ाई, ठीक है। In Northern Ireland but volunteers from both communities came together to build the monument of peace. But दोनों तरफ से ऐसे कुछ भी लोग आए जो शांति बनाए रखने की कोशिश की, ठीक है। मतलब कि एक तरफ उग्र और एक तरफ जो है उदार, इन दोनों में हमेशा लड़ाई रहती है, संघर्ष रहता है, लेकिन इनमें से कुछ ऐसे व्यक्ति भी होते हैं निकल कर आते हैं जो चाहते हैं कि हम लोग शांति बनाए रखें, ठीक है। तो यहाँ पर जो कन्फ्लिक्ट हो गया, लड़ाई हो गया, राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी है। बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए आपका है युद्ध विराम संधि, ट्रूस मतलब युद्ध विराम संधि, एग्रीमेंट यानी कि समझौता, कंटेस्ट यानी कि प्रतियोगिता।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपका पी क्यू आर एस यानी कि जंबल सेंटेंसेस, इसे आपके करेक्ट ऑर्डर में अरेंज करना है। आइए देखते हैं क्या है होगा इसका आंसर। देखिए अगर हम पढ़ें तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो आपका मेन थीम बनेगा वो बनेगा लूनर न्यू ईयर, जो बिगिन कब होता है, पाँच फरवरी को, ठीक है। और ये मनाया कहाँ जाता है, तो ये चाइना में मनाया जाता है। थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो है इसे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। इसके बाद जो आपका आएगा सम परफॉर्मर्स री इंटैक्टेड हिस्टोरिकल सेरेमनीज। देखिए सबसे पहले इसके बारे में बात हुआ, लूनर ये मनाया कहाँ जाता है, तो ये चाइना में। इसमें होता क्या है, तो कुछ हिस्टोरिकल सेरेमनीज होते हैं और इसके बाद क्या होता है कि स्टिक्स जलाए जाते हैं टू गॉड फॉर्च्यून, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। इसमें आपको बताना है पैसिव वॉइस में चेंज करना है, take this suitcase upstairs, ठीक है। तो ऐसे सेंटेंसेस को हम लोग कैसे बनाएंगे, तो ऐसे सेंटेंसेस को हम बनाएंगे शुड के साथ। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका option C, this suitcase should be taken upstairs, यानी कि should plus be plus verb का थर्ड फॉर्म, फिर आपका ऑब्जेक्ट जो भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है राइट आंसर ऑप्शन सी हो गया। देखिए मस्ट का यूज़ कहाँ पर किया जाता है, जहाँ पर एकदम आवश्यकता हो वहाँ पे जो है हम लोग मस्ट के साथ सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं। चूँकि यहाँ पर मस्ट दिया गया है, लेकिन हम इस ऑप्शन को कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए हम हमेशा सीखे हैं कि जब भी हम पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं तो अपने वर्ब को जो है भी थ्री फॉर्म में रखते हैं, जबकि यहाँ पर देखिए टेकिंग का यूज़ हुआ है, तो ये ऑप्शन तो ऑटोमेटिकली आपका एलिमिनेट हो जाता। रिक्वेस्टेड का यूज़ कब होता है, जब आपसे कोई विनती करता है, जब आपसे कोई सेंटेंस प्लीज़ या फिर काइंडली से बना हो तब आप रिक्वेस्टेड का यूज़ करें, तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। और let this suitcase been taken upstairs, ये सेंटेंस हम लोग कल सीखे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, यहाँ पर देखिए आपको बताना है एंटोनिम यानी कि विपरीत अर्थक शब्द। रेप्रीमाइंड मतलब होता है किसी को डांटना, ठीक है। अब इसका एंटोनिम क्या होगा, विपरीत क्या होगा, ये देखते हैं। एप्रीहेंड यानी कि समझना, अनुभव करना। रिप्रोच मतलब क्या होता है, रिप्रोच मतलब होता है तिरस्कार करना। तो ये देखिए इसका सिनोनिम हो गया, जबकि हमें बताना क्या है एंटोनिम कॉम्प्लीमेंट यानी कि किसी की प्रशंसा करना, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो गया। एक तरफ किसी को आप डांटते हैं और एक तरफ किसी को प्रशंसा करते हैं। ऑप्शन डी आपका है ब्लेम यानी कि दोष लगाना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना है ये अपने एरर वाले पार्ट को। I know the cobbler which mends the shoes outside the gate of our colony. देखिए मेन कॉबलर मतलब क्या होता है, एक ऐसा व्यक्ति जो हमारे जूते चप्पलों को सही करता है, ठीक है। तो ये जूते चप्पल जो है व्यक्ति वो हमारा सजीव वस्तु है। तो अभी हम लोग कुछ देर पहले ही सीखे हैं विच और हु का यूज़ करना। विच का यूज़ कब करते हैं, कोई निर्जीव चीज़ के लिए। हु का यूज़ करते हैं कनेक्ट करने के लिए सजीव चीज़ को। तो देखिए यहाँ पर कॉबलर का यूज़ हुआ है, कॉबलर को ही जोड़ा गया है हु से, जो जूते सही करता है, मेंड यानी कि जूते सही करना, सॉरी सही करना, ठीक है, या फिर रफू करना भी होता है, जैसे कि जूता थोड़ा सा अगर ये वो हो जाता है तो आप जाते हैं मोची के पास, वो सही करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है विच के जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, हु का यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये जो विच यूज़ हुआ है ये हुआ है कॉबलर के लिए, क्योंकि कॉबलर एक सजीव चीज़ है, कॉबलर मतलब हो गया जो हमारे जूते चप्पल सही करते हैं, मोची आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये सजीव चीज़ है, तो सजीव वस्तु के लिए हम लोग विच का यूज़ नहीं करके हु का यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन सी में आपका यहाँ पर एरर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24, यहाँ पे आपको फिर से फाइंड आउट करना है अपने एरर वाले सेक्शन को। The street artist Satish Munjal has been painting this wall since the past one week, one week, ठीक है। तो देखिए द स्ट्रीट आर्टिस्ट जो कलाकार हैं Satish Munjal has been painting this wall, देखिए हैज़ का यूज हुआ है चूंकि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर फॉर्म में है। Been painting this wall since the past one week, यानी कि हमारा सेंटेंस जो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में है, क्योंकि सिंस फॉर का यूज वहीं पर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट प्लस हैज़ या है plus been plus V four, तो यहाँ तक तो सही है, लेकिन यहाँ पर देखिए एरर किस में है, एरर है आपका सेक्शन डी में, यानी कि सिंस वाले फॉर्म में है। क्योंकि सिंस का यूज होता है एक निश्चित समय के लिए और फॉर का यूज होता है अनिश्चित समय के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक अनिश्चित समय का बोध हो रहा है, पास्ट वन वीक, यानी कि कब से, सोमवार से पिछले एक सप्ताह, मंगलवार से पिछले एक सप्ताह, बुधवार से एक सप्ताह, या फिर संडे से एक सप्ताह पीछे, ठीक है। कोई भी एक्यूरेट डेट नहीं दिया गया है, इसलिए जो है यहाँ पर अनिश्चितता का बोध हो रहा है। तो हम सिंस की जगह क्या यूज़ करेंगे, फॉर का यूज़ करेंगे। तो सिंस को रिमूव करें और फॉर को यूज़ करें। क्वेश्चन नंबर 25, यहाँ पे आपको बताना है, क्वेश्चन नंबर 25 में आपको बताना है ओ डब्ल्यू एस यानी कि one word substitution. Someone who believes that people can't change the way events will happen, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो ये सोचता है कि जो उस, जो उसके भाग्य में लिखा हुआ है वो उसी पर डिपेंड रहे, वो उसे चेंज नहीं कर सकता है, ठीक है। यानी कि ऐसा व्यक्ति जो भाग्य पर विश्वास करता हो, भाग्य पर डिपेंड करता हो। ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए आपका है प्रोफेट, मतलब क्या होता है, भविष्यवादी, ठीक है, जबकि यहाँ पर भाग्य के बारे में बात हो रहा है तो भविष्य वाला ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, चारों याद कर लीजिएगा। ऑप्शन बी आपका है फैटलिस्ट यानी कि भाग्यवादी, तो देखिए भाग्य के बारे में बात हो रहा है तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हो गया। ऑप्शन सी आपका है फैनेटिक यानी कि कट्टर भी होता है और दीवाना भी होता है, ठीक है। सीयर मतलब क्या होता है, पैगंबर या फिर भाग्यवादी, तो ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है, प्रोफेट और सीयर याद कर लीजिएगा, ठीक है। तीनों ऑप्शन एलिमिनेट, राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी है भाग्यवादी। तो ये हुआ सेट नंबर 20 का डिटेल में सॉल्यूशन। आई होप आपको हर एक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा, समझाने का तरीका भी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ आप वीडियोस को लाइक करते रहिए, शेयर कर, करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप्स में, ताकि और लोग जहाँ इसे देखें, समझे, सीखें और हमारे साथ जुड़े। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जाते रहें, आप अपडेट्स होते रहें। मिलते हैं आगे के लेसन्स में। Thank you.